दोस्तों, कि आप भी योनो ऐप में लॉगिन नहीं हो पा रहे हैं, लॉगिन करने पर आपके सामने हर बार कोई ना कोई एरर आ रहा है, जैसे कि नेक्स्ट बटन पे क्लिक ना होना, पेज लोड ना होना और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ओटीपी ना आना। तो लॉगिन करने पर आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो, इस वीडियो से आपकी सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। बस जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से आप लॉगिन करेंगे तो आपको योनो ऐप में लॉगिन करने पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सबसे पहली बात, अगर आपके मोबाइल में योनो ऐप पहले से इंस्टॉल है तो आपको उसे डिलीट कर देना है, ठीक है। इसके बाद आप प्ले स्टोर पर आएंगे, यहाँ पर आपको योनो ऐप को सर्च कर लेना है। अभी आपको यहाँ पे योनो ऐप को दोबारा से इंस्टॉल कर लेना है। डिलीट करना बहुत ही जरूरी है, डिलीट करके दोबारा से इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, तो चलिए मैं यहाँ से इसे ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे लोकेशन की परमिशन को अलाउ करेंगे, तो अभी आपको यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे परमिशन को अलाउ कीजिए, तो अभी आपके सामने यहाँ पे सिम सिलेक्ट करने का इंटरफेस आ जाएगा। तो जो भी सिम आपके बैंक अकाउंट में लिंक है वो सिम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो अभी आपका नंबर सिस्टम में वेरीफाई किया जाएगा। इस प्रोसेस में एक मिनट तक का समय लग सकता है। तो देख सकती है हमारा अकाउंट यहाँ पे डिटेक्ट हो चुका है कि आपका अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है। तो बस अभी हमें यहाँ पे लॉगिन करना होगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अभी आप यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पे एंटर करेंगे। अगर आप यूजर नेम और पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप इस वीडियो को देख के यूजर नेम और पासवर्ड पता कर सकती हैं। साथ ही इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और रेफरल कोड यहाँ पे ऑप्शनल है, आप इसे यहाँ पे छोड़ दीजिएगा। इसके बाद आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो अभी आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ जाएगा। यहीं पर ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि ओटीपी नहीं आता है। तो आपको एक बात का खास तौर पे ध्यान रखना है, जो नंबर आपके बैंक अकाउंट में लिंक है उस नंबर पर आपके रिचार्ज होना चाहिए, तभी आपके पास ओटीपी आ पाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे यहाँ पे ओटीपी रिसीव हो चुका है, तो मैं यहाँ पर इसे एंटर कर लेता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अभी आपको यहाँ पे नीचे की साइड आ जाना है, यहाँ पर आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे एम पिन क्रिएट करने का इंटरफेस आ जाएगा। तो अभी आप सोच रहे होंगे मेरा तो एम पिन बना हुआ है, ये दोबारा एम पिन बनाने का ऑप्शन क्यों आया है? तो मेरे भाई, अगर आप योनो ऐप को डिलीट कर देते हो या फोर्स स्टॉप कर देते हो या योनो से अपना अकाउंट लॉग आउट कर देते हो तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप अकाउंट को लॉगिन करेंगे तो आपके सामने न्यू एम पिन बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अगर आपको पुराना एम पिन ही यूज करना है तो आप यहाँ पे पुराने एम पिन को न्यू एम पिन बना सकती हैं, या फिर आप यहाँ पे न्यू एम पिन बना लीजिएगा। और जो एम पिन अभी आपने एंटर किया है वही एम पिन आपको यहाँ पे दोबारा से एंटर कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे सक्सेसफुली यहाँ पे योनो ऐप में लॉगिन हो जाएंगे।
देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। अब आप योनो ऐप को ओपन करेंगे तो आपके सामने एम पिन डालने का ऑप्शन आ जाएगा। तो जो एम पिन अभी आपने क्रिएट किया था वो एम पिन डाल के आपको यहाँ पे लॉगिन हो जाना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप योनो ऐप में लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको अभी भी कोई प्रॉब्लम आई तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकती हैं।